हेलो स्टूडेंट, वंदे मातरम। कैसे हो बच्चों आप लोग सभी? अच्छे हो ना? वेरी गुड। तो बच्चों आज हम जीके की बुक में चैप्टर ट्वेल्व पढ़ेंगे। कौन सा चैप्टर? चैप्टर ट्वेल्व। तो चलो बच्चों सभी जीके की बुक निकालो। जीके की बुक में page number twenty two, chapter twelve, things we wear, मतलब कि जो हम पहनते हैं आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, कि हम कौन से कौन से वाले कपड़े पहनते हैं। तो बच्चों आप सभी लोगों ने निकाल लिया page number twenty two, chapter twelve, okay. तो चलो बच्चों देखो यहाँ पे ये सारे कपड़े दिए गए हैं। तो देखो बच्चों हम देखते हैं अभी हम। तो देखो बच्चों सबसे पहले है यहाँ पे साड़ी। क्या है ये? साड़ी, मतलब कि साड़ी। तो बच्चों आप लोगों को पता है कि साड़ी कौन पहनता है? साड़ी मम्मी पहनती है, मतलब कि लेडीज। और है फिर यहाँ पे ड्रेस। क्या है ये? ड्रेस। ड्रेस लड़कियां पहनती है, है ना। हम्म, अभी यहाँ पे है ये जीन्स। क्या है ये? जीन्स। जीन्स तो हम भी पहनते हैं, मतलब कि लड़के भी पहनते हैं, लड़कियां भी पहनती है, छोटे छोटे बच्चे भी पहनते हैं, है ना। हम्म, वेरी गुड। और अभी है यहाँ पे ये टी शर्ट। देखो बच्चों कितनी अच्छी कलर वाली टी शर्ट है, ऑरेंज कलर की, है ना। मस्त मस्त टी शर्ट है। आप लोगों के पास भी होगी अच्छी अच्छी वाली टी शर्ट, है ना। हम्म, अभी देखो बच्चों अभी यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये टॉप है। टॉप मतलब ये लड़कियां पहनती है टॉप, मतलब कि अच्छी अच्छी टी शर्ट। ये येलो कलर की है। फिर देखो बच्चों यहाँ पे ये है स्कर्ट। क्या है ये? स्कर्ट। स्कर्ट लड़कियां पहनती है। फिर देखो बच्चों यहाँ पे ये है कैपरी। क्या है ये? कैपरी। ये जेंट्स भी पहनते हैं, छोटे छोटे बच्चे भी पहनते हैं, है ना। हम्म, अभी अभी देखो बच्चों यहाँ पे नीचे ये क्या है? यहाँ पे ये है शर्ट। क्या है ये? शर्ट। शर्ट कौन पहनता है? शर्ट जेंट्स, मतलब कि हमारे पापा, फिर भाई, अंकल, वो सब लोग शर्ट पहनते हैं। और फिर देखो बच्चों यहाँ पे ये क्या है? ये है नाइट ड्रेस। क्या है ये? Night dress. तो बच्चों नाइट ड्रेस कौन पहनता है? यहाँ पे ये बच्चों वाला नाइट ड्रेस है, लेकिन नाइट ड्रेस तो सब पहनते हैं, है ना। हम्म, और यहाँ पे है ये शोटी। ये छोटे छोटे बच्चे शोटी पहनते हैं। कितनी अच्छी है ये पिंक कलर की, है ना। हम्म।
अभी बच्चों, अभी देखो यहाँ पे, यहाँ पे इसके बाजू वाले पेज में, मतलब कि पेज नंबर ट्वेंटी थ्री में और भी कुछ सारी चीजें हैं। जैसे कि देख लो बच्चों, यहाँ पे ये दी गई है हमें नेक टाई। नेक टाई आपको पता है बच्चों ये क्या, ये नेक टाई मतलब कि आ, जो लोग बड़े बड़े ऑफिस में या फिर स्कूल में जो बच्चे जाते हैं उसके यूनिफॉर्म में ये टाई लगाई हुई होती है। इसे हमें गले में बांधनी होती है शर्ट के साथ, ठीक है बच्चों। तो ये है नेक टाई। फिर ये है बाथरोब। क्या है ये? बाथरोब, मतलब कि हम जब नहाकर बाहर निकलते हैं तभी ये बाथरोब पहनते हैं, इसे हम नहाने में यूज करते हैं। फिर देखो बच्चों, यहाँ पे ये है हैंडकरचीफ। क्या है ये? हैंडकरचीफ, मतलब कि नैपकिन या फिर रुमाल। इससे हम अपने हाथ पैर को पोंछने के लिए यूज करते हैं, है ना। हम्म फिर देखो बच्चों, यहाँ पे ये क्या है? ये है हेयर बैंड। ये हेयर बैंड लड़कियां लगाती है अपने बालों को सजाने के लिए, तो ये लड़कियां पहनती है। फिर देखो बच्चों, यहाँ पे है ये शूज। क्या है ये? शूज। देखो तो बच्चों कितने अच्छे अच्छे रेड कलर के शूज है, है ना। तो ये तो लड़के के शूज है, लेकिन आपको पता है बच्चों, शूज लड़के भी पहनते हैं और लड़कियां भी पहनती है। हम जब स्कूल में आते हैं तो हम यूनिफॉर्म के साथ क्या पहनते हैं? हाँ, शूज। वेरी गुड। फिर देखो बच्चों, यहाँ पे ये क्या है? सॉक्स। क्या है ये? सॉक्स। बच्चों सॉक्स हम शूज के साथ पहनते हैं, मतलब कि आप लोग जब स्कूल आते हो शूज पहनते हो तो उसके पहले क्या पहनते हो? सॉक्स, है ना। हम्म देखो बच्चों सॉक्स भी कितने कलरफुल है, है ना। हम्म देखो तो इसमें ब्लू, रेड, येलो अच्छा है ना। हम्म और बच्चों सॉक्स तो हम ठंडी में भी पहनते हैं, क्योंकि हमें ठंडी ना लगे, सर्दी हो ना हो जाए, इसलिए भी पहनते हैं, है ना। हम्म मतलब कि सॉक्स तो यूजफुल है, है ना। हम्म अभी देखो बच्चों नीचे, नीचे क्या है ये? तो देखो बच्चों यहाँ पे ये है जैकेट। क्या है ये? जैकेट। तो जैकेट हम अपनी जब विंटर होता है, सर्दी होती है तब पहनते हैं, या फिर कोई कपड़ों में पहनते हैं, कपड़े के ऊपर, है ना। हम्म ठंड से बचने के लिए हम जैकेट पहनते हैं। फिर देखो बच्चों ये है बेल्ट। बेल्ट हम अपनी पैंट के साथ लगाते हैं, है ना। हम्म फिर देखो बच्चों यहाँ पे ये है कैप। क्या है ये? कैप। तो बच्चों कैप कहाँ पर पहनते हैं? कैप हम अपने सर पर पहनते हैं, है ना। हम्म और देखो बच्चों कितनी अच्छी रेड वाली कैप है, है ना। और मुझे पता है कि बच्चों को कैप बहुत पसंद है।
फिर देखो बच्चों, ये क्या है? ये है वेस्ट। वेस्ट मतलब कि जो छोटे बच्चे गर्मियों में कपड़े पहनते हैं, ये वेस्ट है, मतलब कि हमें गर्मी ना लगे तो समर में ये वेस्ट पहनते हैं हम, है ना बच्चों? हम्म तो बच्चों ये थे हमारे कपड़े, मतलब कि हम जो जो कपड़े पहनते हैं उसके बारे में आज हमने पढ़ा, है ना बच्चों? हम्म तो बच्चों अभी हमने यहाँ पे पढ़ा कि हम कौन से कौन से कपड़े पहन सकते हैं, मतलब कि हमारे कपड़े के बारे में हमने जाना। तो उसके बारे में यहाँ थोड़ी सी एक्सरसाइज है, मतलब कि यहाँ पे ये देखो, ये नोटिस है, ये मैं पढ़कर आपको बताती हूँ कि match the things we wear with boy and girl, मतलब कि यहाँ पे लड़का जो पहनता है और लड़की जो पहनती है उसको हमें मैच करना है, है ना बच्चों? हम्म तो बच्चों ये मैंने तो आपको सिखा दिया कि बॉय कौन से कपड़े पहनते हैं और गर्ल कौन से कपड़े पहनती है। तो बच्चों अभी ये एक्सरसाइज आपको खुद से करनी है, मतलब कि ये है आपका होमवर्क, ठीक है बच्चों? आप लोग कर लोगे ना अच्छे से? हम्म वेरी गुड। तो बच्चों अभी आप सब लोग एक बार रिवीजन कर लेना और एक्सरसाइज भी कर लेना, अपना होमवर्क भी कर लेना अच्छे से, ठीक है? चलो बाय बाय, वंदे मातरम।